दोस्तों गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल Preparationadda को और बेल आइकन दबाइए हमारी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
तो फ्रेंड्स, स्वागत आप सभी का हमारे चैनल Preparationadda में। दोस्तों इस वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें और अगर पहली बार हमारे चैनल पर आए हैं और हमारी वीडियो देख रहे हैं, इसको सब्सक्राइब कर दीजिए हमारे चैनल को। और दोस्तों इस डिस्कस करने वाले हैं chemical bonding के बारे में, जो कि lucent chemistry का चैप्टर नंबर 4 है। दोस्तों जो कोई भी हिंदी मीडियम का स्टूडेंट्स है जिसको दिक्कत आ रही है इंग्लिश में, तो वो हिंदी मीडियम वाले स्टूडेंट्स के लिए मैंने सेपरेट अलग वीडियो अपलोड कर चुका हूँ। chemistry ल्यूसेंट की सारी की सारी वीडियो अपलोड हो चुकी हैं, वो अपना कोर्स कंप्लीट कर सकते हैं वहां से भी। यहाँ पर इंग्लिश मीडियम में बताई जाएगी आपको इंग्लिश मीडियम वाले स्टूडेंट्स के लिए। तो आप अगर आपको देखनी है ये वीडियो और हिंदी में देखनी है तो आप प्लेलिस्ट में जाकर वहां से ल्यूसेंट हिंदी में देख सकते हैं। ल्यूसेंट हिंदी में अपलोड हो चुकी है। और वहीं अगर बात की जाए ल्यूसेंट की फिजिक्स, तो वो हिंदी और इंग्लिश दोनों मीडियम के स्टूडेंट्स के लिए सारे पूरे पूरे चैप्टर अपलोड हो चुके हैं। एक आध चैप्टर ही बचा हुआ होगा जो अभी अपलोड नहीं हुआ है, वरना सारे चैप्टर अपलोड हो चुके हैं दोनों ही मीडियम के स्टूडेंट्सों के लिए। तो पहले आप अपनी फिजिक्स भी कंप्लीट कीजिए और साथ में chemistry को भी चलते रहने दें। तो यहाँ पर स्टार्ट करने वाले हैं chemical bonding. इसकी 3 वीडियो पहले ही अपलोड हो चुकी हैं, आप उनको भी देख लें। चलिए स्टार्ट करते हैं। इसका पहला टॉपिक आता है कि बॉन्ड किसको बोलते हैं। देखिए केमिकल बॉन्ड क्या होता है, जैसे कि वर्ड से ही पता लग रहा है केमिकल बॉन्ड। तो केमिकल मतलब होता है जो हमारे पास एटम्स होते हैं या फिर यूं कहें एलिमेंट होते हैं। तो एलिमेंट्स के एटम के जो बीच फोर्स लगता है ना, उस फोर्स को ही बोलते हैं बॉन्ड। देखिए बॉन्ड, बॉन्ड जो होता है आपको पता होना चाहिए, फोर्स को बॉन्ड बोलते हैं। फोर्स को क्या बोलते हैं? बॉन्ड। जब एक एटम ए दूसरे एटम बी पर किसी तरह का फोर्स लगाता है तो ये फोर्स ही कहलाता है बॉन्ड। ये फोर्स क्या कहलाता है? बॉन्ड कहलाता है। किसी भी तरह का कोई इनके बीच में लिंक नहीं होता, बस एक फोर्स होता है। क्या होता है? ये फोर्स होता है। इसको हम बोलते हैं इलेक्ट्रो, इलेक्ट्रोस्टैटिक, इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स। तो ये फोर्स होता है जिसको हम केमिकल बॉन्ड का नाम देते हैं एलिमेंटों के बीच में। तो देखिए इस इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स या फिर इस फोर्स के बारे में पढ़ लेते हैं जिसको हम बॉन्ड कह रहे हैं। तो बॉन्ड क्या होता है? देखिए बॉन्ड तभी बनेगा जब हमा-, हमारे पास कोई चार्ज पार्टिकल हो। तो चार्ज पार्टिकल इलेक्ट्रॉन होता है, बॉन्ड बनाने में सहायता करता है। तो इलेक्ट्रॉन टेक पार्ट करता है बॉन्ड बनाने के लिए, और वो इलेक्ट्रॉन टेक पार्ट करते हैं जो किसी एटम के, जो किसी एटम के आउटरमोस्ट शेल, आउटरमोस्ट शेल में रोटेट करते हैं, रिवॉल्व करते हैं न्यूक्लियस के चारों ओर, तो वो इलेक्ट्रॉन ही टेक पार्ट करते हैं बॉन्डिंग के अंदर। तो देख लेते हैं, सबसे पहले आता है आयनिक बॉन्ड। आयनिक बॉन्ड को इलेक्ट्रोवैलेंट बॉन्ड भी बोलते हैं, जो कि नमक के अंदर पाया जाता है। NaCl नमक का, NaCl जो कि नमक का सूत्र होता है, मतलब फॉर्मूला होता है NaCl, इसके अंदर पाया जाता है आयनिक बॉन्ड और इलेक्ट्रोवैलेंट बॉन्ड। जितने भी सॉल्ट होते हैं, जितने भी सॉल्ट होते हैं 99% के अंदर यही पाया जाता है इलेक्ट्रोवैलेंट बॉन्ड या फिर यूं कहें आयनिक बॉन्ड। तो आयनिक बॉन्ड होता क्या है? देखिए आयनिक बॉन्ड दो एटम के बीच में तभी बनेगा अगर एटम ए ये है और एटम बी ये है, तो इनके बीच में तभी बनेगा जब इस वाले का आउटर मोस्ट शेल के इलेक्ट्रॉन इसको दे दिया जाए। देखिए इसको अपना ऑर्बिट पूरा करने के लिए एक इलेक्ट्रॉन चाहिए होते हैं, इसके आउटर मोस्ट शेल में सपोज दैट सेवन इलेक्ट्रॉन है और इसके आउटर मोस्ट शेल में जो है वन इलेक्ट्रॉन है, तो वन इलेक्ट्रॉन इसके आउटर मोस्ट शेल में और इसके आउटर मोस्ट शेल में सेवन इलेक्ट्रॉन है। तो हमको ऑक्टेव पूरा करने के लिए या तो दो इलेक्ट्रॉन चाहिए या फिर आठ इलेक्ट्रॉन चाहिए आउटर मोस्ट शेल के लिए। तो इस वाले के लिए आउटर मोस्ट शेल कंप्लीट करने के लिए कितने इलेक्ट्रॉन चाहिए? एक इलेक्ट्रॉन चाहिए। तो ये ए एटम से एक इलेक्ट्रॉन को एक्सेप्ट कर लेता है, तो ये इसकी प्रॉपर्टी कहलाती है इलेक्ट्रोनिगेटिविटी। जब ये केमिकल बॉन्ड बना रहे हैं वो तब, और ये एटम इसको इलेक्ट्रॉन दे देता है तो ये इस एटम की कहलाती है इलेक्ट्रोपॉजिटिविटी। तो इस एटम ने अपना एक इलेक्ट्रॉन देकर, देखिए इसके पास एक इलेक्ट्रॉन फालतू था आउटर मोस्ट शेल में, इसने एक इलेक्ट्रॉन डोनेट कर दिया बी को और अपना इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन जीरो ग्रुप के एलिमेंटों की तरह कर लिया। जीरो ग्रुप के एलिमेंटों की तरह कोई भी एटम अपना इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन इसलिए करता है क्योंकि जीरो ग्रुप के एलिमेंटों की स्टेबिलिटी सबसे ज्यादा होती है। तो जितने भी एटम है पीरियोडिक टेबल के अंदर, एलिमेंट जितने भी हैं वो अपनी स्टेबिलिटी को रीच करने के लिए, स्टेबिलिटी को बढ़ाने के लिए अपने अपने बॉन्ड बनाते हैं और इस तरह से इलेक्ट्रॉन डोनेट करते हैं या फिर इलेक्ट्रॉनों की शेयरिंग करते हैं ताकि उनका आउटर मोस्ट शेल का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन या फिर आउटर मोस्ट शेल में उतने इलेक्ट्रॉन हो जाएं जितने कि जीरो ग्रुप के एलिमेंटों के पास होते हैं। जीरो ग्रुप के एलिमेंटों के पास होते हैं मतलब जीरो ग्रुप के एलिमेंट कौन से हैं? हीलियम है, नियोन है, आर्गन है, क्रिप्टन है, जेनन है और रेडान है। ये ये है जीरो ग्रुप के एलिमेंट। इनके सभी के आउटर मोस्ट शेल में हीलियम को छोड़कर बाकी सभी का आउटर मोस्ट शेल में आठ आठ इलेक्ट्रॉन होते हैं। मतलब इनका पी सबशेल, पी ऑर्बिटल पूरी तरह से फिल्ड होता है, पूरी तरह से क्या होता है, फिल्ड होता है। मतलब ये किसी भी तरह से बॉन्ड बनाने में टेक पार्ट नहीं करते हैं जीरो ग्रुप के एलिमेंट। तो देखिए आयनिक बॉन्ड कब होता है? आयनिक बॉन्ड तब बनता है जब एक इलेक्ट्रॉन कंप्लीटली, एक एटम कंप्लीटली अपने इलेक्ट्रॉन को डोनेट करते हैं दूसरे एटम के पास। देखिए मैं आपको एक चीज बता देता हूँ, इलेक्ट्रोनिगेटिविटी मैंने पिछले वीडियो में बता रखी है। इलेक्ट्रोनिगेटिविटी कहते किसे है? इलेक्ट्रोनिगेटिविटी एक बहुत बड़ा, एक बहुत बड़ा अफेक्ट पहुंचाती है एटम्स के बीच में। इलेक्ट्रॉन निगेटिविटी किसको कहते हैं? इलेक्ट्रॉन निगेटिविटी बोलते हैं जब कोई भी एटम, जब कोई भी दो एटम बॉन्ड बनाने की कोशिश करते हैं, जब कोई भी दो एटम बॉन्ड बनाने की कोशिश करते हैं, सपोज दैट एक एटम ये है और एक एटम ये है, अगर ये शेयरिंग कर रहे हैं इलेक्ट्रॉनों की, अगर ये इलेक्ट्रॉनों की शेयरिंग कर रहे हैं, तो जिस एटम की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज़्यादा होती है वो ये चाहता है कि जो शेयरिंग के इलेक्ट्रॉन पेयर है वो उसकी तरफ चला जाए खींचता हुआ। सपोज दैट इस वाले एटम की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज़्यादा है तो ये शेयरिंग का इलेक्ट्रॉन पेयर इसके पास चला जाए। अब देखिए एक मेटल ऐसा है जिसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी है ही नहीं, मतलब इलेक्ट्रोपॉजिटिविटी है, तो ये एटम जो कहलाएगा वो मेटल कहलाएगा फिर, क्योंकि मेटल की इलेक्ट्रोपॉजिटिविटी होती है, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी नहीं होती, क्योंकि इनके पास मेजोरिटी होती है इलेक्ट्रॉन्स की। तो मेटल्स जो होते हैं उनके उनके पास तो इलेक्ट्रोपॉजिटिविटी है, और यहाँ पर आपने कोई ऐसा एलिमेंट ले लिया जिसकी इलेक्ट्रॉन एफिनिटी बहुत ज़्यादा है। अब देखिए यहाँ पर एक टर्म आ चुकी है इलेक्ट्रॉन एफिनिटी। तो इलेक्ट्रॉन एफिनिटी किसको बोलते हैं? इलेक्ट्रॉन एफिनिटी बोलते हैं एक इलेक्ट्रॉन, एक इलेक्ट्रॉन ऐड करने के लिए जितनी एनर्जी की रिक्वायरमेंट होती है वो कहलाती है इलेक्ट्रॉन एफिनिटी। तो जैसे आप पीरियोडिक टेबल में लेफ्ट टू राइट जाते हैं, लेफ्ट टू राइट जाते हैं मतलब मेटल से नॉन मेटल्स की तरफ को जाते हैं, तो इलेक्ट्रॉन एफिनिटी बढ़ती है, जो ये बताती है कि अगर आप लास्ट वाले पीरियड में हैं, मतलब अगर आप हेलोजन वाले ग्रुप में हैं, तो इनकी इलेक्ट्रॉन एफिनिटी सबसे ज़्यादा होती है, मतलब इलेक्ट्रॉन खींचने की, इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट करने की पावर ज़्यादा होती है। और जो मेटल्स होते हैं उनको इनकी इलेक्ट्रॉन डोनेट करने की पावर ज़्यादा होती है, क्योंकि उनके पास इलेक्ट्रोपॉजिटिविटी है, इसलिए ऐसा करते हैं वो लोग। और नॉन मेटल्स के पास इलेक्ट्रोनिगेटिविटी है, इसलिए ऐसा करते हैं। अब सपोज दैट आपने मेटल ले लिया एक और आपने एक नॉन मेटल ले लिया, तो नॉन मेटल मेटल के आउटर मोशन में सात इलेक्ट्रॉन है और मेटल के आउटर मोशन में एक इलेक्ट्रॉन है, और मेटल की ये टेंडेंसी होती है कि वो इलेक्ट्रॉन को डोनेट कर दे। अब देखिए जब आपने क्लोरीन ऐड कर दिया सोडियम के साथ, तो क्लोरीन के तो आउटर मोशन में सात इलेक्ट्रॉन है और क्लोरीन एक इलेक्ट्रोनिगेटिव एलिमेंट भी है, तो वो क्या करेगी, वो सोडियम से इलेक्ट्रॉन ले लेगी। क्यों ले लेगी? क्योंकि वो इलेक्ट्रोनिगेटिव एलिमेंट है। तो इस तरह से जब इलेक्ट्रॉन ले लेती है तो ये कहा जाता है कि सोडियम ने इलेक्ट्रॉन ट्रांसफर कर दिया, तो सोडियम एज ए वर्क करेगा डोनर की तरह, और वही क्लोरीन ने इलेक्ट्रॉन ले लिया तो क्लोरीन वर्क करेगा एज ए एक्सेप्टर की तरह। तो इस कंडीशन में जो बॉन्ड बनने वाला है वो आयनिक बॉन्ड बनने वाला है, जो ये बताता है कि सोडियम के पास एक इलेक्ट्रॉन की कमी है और क्लोरीन के पास एक इलेक्ट्रॉन की बहुलता है। तो इस कंडीशन में आप यहाँ पर कोई बॉन्ड नहीं दिखाते, देख, देख रहे हो यहाँ पर किसी तरह का आप कोई लाइन नहीं दिखाते हो। क्यों नहीं दिखाते हो? क्योंकि इलेक्ट्रॉन कंप्लीटली ट्रांसफर हो चुके हैं, यहाँ पर इलेक्ट्रॉनों की शेयरिंग नहीं हुई है। और ये कब पॉसिबल हुआ? जब एक एटम की इलेक्ट्रॉन एफिनिटी बहुत ज्यादा थी और दूसरे एटम की इलेक्ट्रॉन पॉजिटिविटी बहुत ज्यादा थी। तो इस कंडीशन में बनते हैं आयनिक बॉन्ड। तो आयनिक बॉन्ड, बॉन्ड की कुछ शर्तें हैं, जैसे कि ionization energy of metal should be low. जो मेटल है उसकी आयनाइजेशन एनर्जी क्या होनी चाहिए? वो होनी चाहिए कम।
तो आयनाइजेशन एनर्जी का मतलब क्या है? एक इलेक्ट्रॉन निकालने के लिए जितनी एनर्जी की रिक्वायरमेंट हो रही है वो कहलाती है आयनाइजेशन एनर्जी। अब देखिए मेटल के पास तो मेजोरिटी ऑफ इलेक्ट्रॉन है, तो वो इलेक्ट्रॉन एकदम आसानी से निकाल सकते हैं, तो उनकी आयनाइजेशन एनर्जी क्या हो जाएगी, बहुत कम हो जाएगी। और इलेक्ट्रॉन एफिनिटी जो मेटल नॉन मेटल है उसकी इलेक्ट्रॉन एफिनिटी क्या होनी चाहिए? देखिए नॉन मेटल है तो उसकी इलेक्ट्रॉन एफिनिटी होगी ना फालतू, तो इलेक्ट्रॉन एफिनिटी बहुत हाई होगी नॉन मेटल की। समझ रहे हैं ना आप कंडीशन? नॉन मेटल की इलेक्ट्रॉन एफिनिटी क्या होगी, हाई होगी। इलेक्ट्रॉन एफिनिटी फिर बता देता हूं, आप किसी एटम के अंदर एक इलेक्ट्रॉन डाल रहे हैं, जबरदस्ती उसको अंदर एक इलेक्ट्रॉन ऐड करा रहे हैं, जितनी एनर्जी की रिक्वायरमेंट हो रही है वो कहलाती है इलेक्ट्रॉन एफिनिटी। ठीक है, अब इसकी कुछ प्रॉपर्टीज हैं आयनिक बॉन्ड की। तो देखिए आयनिक बॉन्ड जो होते हैं वो हाई मेल्टिंग पॉइंट और बॉइलिंग पॉइंट वाले होते हैं। अब मेल्टिंग पॉइंट बॉइलिंग पॉइंट क्या होता है? बॉइलिंग पॉइंट होता है कि जब आप किसी आइटम को बॉईल करने के लिए जितनी एनर्जी की रिक्वायरमेंट होती है वो कहलाता है उसका बॉइलिंग पॉइंट, और मेल्टिंग पॉइंट मेल्ट करने के लिए जितनी एनर्जी की रिक्वायरमेंट होगी तो वो कहलाएगा उसका मेल्टिंग पॉइंट। अच्छा, आयनिक बॉन्ड ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। Ionic compounds are good conductor of electricity. तो जो बहुत अच्छे कंडक्टर होते हैं जितने भी आयनिक बॉन्ड होते हैं या फिर आयनिक जो आयनिक कंपाउंड होते हैं बहुत अच्छे कंडक्टर होते हैं इलेक्ट्रिसिटी के। लेकिन किसमें? एक तो मोल्टन स्टेट के अंदर, मोल्टन मतलब जब वो पूरी तरह से फ्यूज हो, पिघले हुए हो, या फिर वाटर के अंदर। अब देखिए वाटर की अगर बात की जाए तो वाटर होता है एच ओ एच, जिसमें से ओ एच वाला निगेटिव होता है और एच वाला पॉजिटिव होता है। जिसके अंदर पॉजिटिव और निगेटिव होते हैं सिरे, उसको बोलते हैं पोलर। तो वाटर क्या है? वाटर है एक पोलर कंपाउंड। तो पोलर कंपाउंडों के अंदर पोलर कंपाउंड घुल जाते हैं, जैसे कि सोडियम क्लोराइड, तो सोडियम के ऊपर पॉजिटिव है, क्लोराइड के ऊपर निगेटिव है, तो ये भी एक पोलर कंपाउंड है और ये भी एक पोलर कंपाउंड है। तो पोलर कंपाउंड के अंदर पोलर कंपाउंड सोल्यूबल हो जाते हैं। जब ये पोलर कंपाउंड वाटर के अंदर सोल्यूबल होता है तो ये Na प्लस और Cl माइनस में डिवाइड हो जाता है। तो Na प्लस का मतलब हो गया एक चार्ज कैरियर, अच्छा वाला चार्ज कैरियर, और Cl माइनस वन का मतलब है ये भी एक अच्छा चार्ज कैरियर है। तो जब आप इसके अंदर करंट पास कराओगे तो करंट बहुत अच्छे से पास हो जाएगी, क्योंकि ये एक अच्छा इलेक्ट्रोलाइट है। इलेक्ट्रोलाइट अच्छा क्यों है? क्योंकि इसके अंदर आयंस प्रेजेंट्स है। तो आयंस प्रेजेंस होने की वजह से ये आयन जो है चार्ज कैरियर का काम करेंगे लिक्विड के अंदर। इसलिए कहा गया है कि ये इलेक्ट्रिसिटी के गुड कंडक्टर है, लेकिन कौन सी कंडीशन में? मोल्टन स्टेट में और वाटर के अंदर। अगर ये सॉलिड स्टेट में है तो इनके अंदर फ्री आयन तो है नहीं। जब सॉलिड स्टेट में है, फ्री आयन नहीं है, तो ये बैड कंडक्टर होंगे इलेक्ट्रिसिटी के।
ठीक है, ये बात आपको समझ में आ गई, ये पॉइंट भी इंपॉर्टेंट है, ये पॉइंट भी इंपॉर्टेंट। आयनिक कंपाउंड होते हैं वो वाटर के अंदर सोल्यूबल होते हैं, मैंने बता दिया। जितने भी पोलर कंपाउंड होते हैं ना, वो पोलर कंपाउंड में ही सोल्यूबल होते हैं। अगर पोलर कंपाउंडों को नॉन पोलर कंपाउंड में डाल दिया जाएगा तो वो सोल्यूबल नहीं होंगे। सिमिलर नॉन पोलर के लिए नॉन पोलर नॉन पोलर में ही सोल्यूबल होते हैं, पोलर पोलर में सोल्यूबल होते हैं। ठीक है, अगला पॉइंट आता है, देखिए यहाँ पर वही पॉइंट जो मैं बता रहा था, ये पॉइंट मैं डिस्कस कर चुका। अब आता है कोवेलेंट बॉन्ड। अब देखिए मेरे पास दो एटम है, दो एटम, एक एटम ए है और एक एटम बी है। अभी हमने ऊपर डिस्कस किया था कि दोनों की इलेक्ट्रोनिगेटिविटी में डिफरेंस बहुत ज्यादा था, इवन एक तो इलेक्ट्रोपॉजिटिव था और एक इलेक्ट्रोनिगेटिव था। अब मैं इस एटम को चेंज कर रहा हूं, अब ये पूरी तरह से मेटल नहीं है, कोई ऐसा एलिमेंट है जिसकी थोड़ी बहुत इलेक्ट्रोनिगेटिविटी है और इसकी भी अपनी कुछ ना कुछ इलेक्ट्रोनिगेटिविटी है। तो इस कंडीशन में क्या होगा, इस कंडीशन में अगर ऐसा हो गया तो इस कंडीशन में क्या होगा, सपोज दैट इसको भी, इसकी इलेक्ट्रोनिगेटिविटी भी कुछ ना कुछ है और इसकी इलेक्ट्रोनिगेटिविटी भी कुछ ना कुछ है। मैं कह रहा हूं कि बी की इलेक्ट्रोनिगेटिविटी ए से ज्यादा है, बी की ए से ज्यादा। देखिए ए को मैं बिल्कुल नेग्लेक्ट नहीं कर रहा हूं, ए की भी इलेक्ट्रोनिगेटिविटी है लेकिन बी से कम है। तो इस कंडीशन में क्या होगा, ये इलेक्ट्रॉन शेयरिंग करेंगे, इसका भी अपना एक इलेक्ट्रॉन होगा, इसका भी अपना एक इलेक्ट्रॉन होगा, तो इलेक्ट्रॉन शेयरिंग करके ये बॉन्ड बना लेंगे। तो इलेक्ट्रॉन शेयरिंग करके ये बॉन्ड बना रहे हैं। तो इस तरह के बॉन्ड को जब इलेक्ट्रॉनों की शेयरिंग हो, और इस तरह के बॉन्ड को बोलते हैं कोवेलेंट बॉन्ड। कोवेलेंट बॉन्ड कब बनते हैं, जब इलेक्ट्रॉनों की शेयरिंग होती है। अब देखिए शेयरिंग होने के बाद ये इलेक्ट्रॉन पेयर है ना, तो ये इलेक्ट्रॉन पेयर उस एटम की तरफ ज्यादा शिफ्ट हो जाता है जिसकी इलेक्ट्रोनिगेटिविटी ज्यादा होती है। तो मैंने यहाँ आपको बोला बी की इलेक्ट्रोनिगेटिविटी ज्यादा है, तो ये एक्चुअल में कुछ इस तरह से दिखाई देगा, electron pair, electron pair B के ज्यादा नजदीक होगा, तो ये इलेक्ट्रॉन पेयर यहाँ है। तो इस तरह के बॉन्ड को बोलते हैं कोवेलेंट बॉन्ड। अब देखिए आपके पास दो एटम है और सेम सेम एटम है, तो इस कंडीशन में इसकी इलेक्ट्रोनिगेटिविटी भी उतनी ही है जितनी इसकी इलेक्ट्रोनिगेटिविटी है, और ये एक एक इलेक्ट्रॉन शेयर करके बॉन्ड बनाना चाह रहे हैं, तो बॉन्डिंग का जो इलेक्ट्रॉन पेयर होगा वो कहाँ होगा। अब देखिए ये भी इतनी फोर्स है खींचेगा, जितनी फोर्स है ये भी खींचेगा इलेक्ट्रॉन पेयर को, तो अल्टीमेटली फोर्स इक्वल होने की वजह से ये इलेक्ट्रॉन पेयर बीच में ही दिखाई देगा, बीच में ही होगा। तो ये कहाँ देखा जाता है, ये देखा जाता है कुछ इस तरह के, जैसे कि एच टू मॉलिक्यूल है, ऊपर वाला कहाँ देखा जाता है, ऊपर वाला देखा जाता किसी दूसरे कंपाउंड के अंदर, जैसे कि ओ एच है, और भी बहुत सारे कंपाउंड है, बहुत सारे बॉन्ड है जिसमें ये देखा जाता है। ठीक है, अगर सिमिलर एटम के बीच में जो बॉन्ड बनता है तो उसमें इलेक्ट्रॉन पेयर बिल्कुल बीच में ही होता है। अब देखिए यहाँ सी एच फोर है, सी एच फोर है, अब कार्बन के मुकाबले में हाइड्रोजन क्या है, कार्बन के मुकाबले में हाइड्रोजन इलेक्ट्रोपोजिटिव है, तो इलेक्ट्रोपोजिटिव हाइड्रोजन है तो कार्बन क्या होगी, इलेक्ट्रो इलेक्ट्रोनिक सॉरी हाइड्रोजन इलेक्ट्रोनिगेटिव है, तो हाइड्रोजन इलेक्ट्रोनिगेटिव है तो हाइड्रोजन के मुकाबले कार्बन क्या होगी, इलेक्ट्रोपॉजिटिव होगी। तो इस कंडीशन में हाइड्रोजन क्या करेगा, एक इलेक्ट्रॉन ले लेगा, मतलब अल्टीमेटली जो शेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन हो रही है वो थोड़ी हाइड्रोजन की तरफ शिफ्ट होगी। इसमें भी शेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन होगी, थोड़ी हाइड्रोजन की तरफ शिफ्ट होगी, सिमिलर पैटर्न सब में आएगा, ठीक है। तो इस तरह से ये देख रहे हैं, देख पा रहे हैं कार्बन कार्बन और हाइड्रोजन के बीच जो बॉन्ड बन रहा है तो इलेक्ट्रॉन पेयर थोड़ा हाइड्रोजन की तरफ शिफ्ट है। क्यों शिफ्ट है? क्योंकि हाइड्रोजन की इलेक्ट्रोनिगेटिविटी कार्बन से ज्यादा होती है। तो इनकी भी कुछ प्रॉपर्टीज देख लेते हैं। कोवेलेंट बॉन्ड के भी melting point, boiling point high होते हैं और ये बहुत ही बैड कंडक्टर होते हैं इलेक्ट्रिसिटी के, बल्कि होते ही नहीं है, अपने अंदर से इलेक्ट्रिसिटी को पास करने ही नहीं देते हैं। इसमें एक एक्सेप्शन है, एक ग्रेफाइट का। ग्रेफाइट के अंदर पाई इलेक्ट्रॉन उपस्थित होने की वजह से करंट पास हो जाता है। और ये वाटर के अंदर इनसोल्यूबल होते हैं, वाटर के अंदर वही सोल्यूबल होते हैं जो वाटर लाइक प्रॉपर्टी रखते हैं, मतलब पोलर हो। अगर पोलर नहीं है तो नहीं होगा। तो ये कोवेलेंट बॉन्ड वाले कंपाउंड उसमें ही घुलते हैं जिनके अंदर कोवेलेंट बॉन्ड पाए जाते हैं। मतलब बात ये है कि same dissolve same, polar polar के अंदर और नॉन पोलर नॉन पोलर के अंदर डिसॉल्व होगा, ठीक है। और जितने भी कोवेलेंट बॉन्ड होते हैं वो डायरेक्शनल होते हैं, डिपेंड करती है डायरेक्शन। इलेक्ट्रॉन पेयर इधर जिधर को शिफ्ट होगा तो वो डायरेक्शन तो बताएगा ना भाई। अब इसके बाद में आता है कोऑर्डिनेट बॉन्ड, जिसको हम डेटिव बॉन्ड भी कहते हैं। इसमें क्या होता है, देखिए ये भी एक तरह का कोवेलेंट बॉन्ड है, लेकिन स्पेशल टाइप का कोवेलेंट बॉन्ड है जिसमें एक एटम एक एटम दूसरे एटम को इलेक्ट्रॉन पेयर डोनेट करता है। इलेक्ट्रॉन पेयर डोनेट करने वाले एटम को बोलते हैं डोनर, जबकि इलेक्ट्रॉन पेयर लेने वाले एटम को बोलते हैं एक्सेप्टर, ठीक है। तो ये आपको पता लग गया। जैसे कि ये है सल्फर डाइऑक्साइड, तो एक सल्फर ये है और ऑक्सीजन ये है, इनके बीच में बन गए बॉन्ड ये। और यहाँ से देख लेते हैं, सल्फर ने अपने दो बॉन्ड बना लिए ऑक्सीजन के साथ, सल्फर का तो अपना शेल पूरी फिल्ड हो चुकी है, तो सल्फर के पास ये टेंडेंसी है कि वो इलेक्ट्रॉन पेयर डोनेट करते दूसरे ऑक्सीजन एटम को। अब देखिए सिग्मा बॉन्ड आता, तो सिग्मा बॉन्ड से पहले आपको कुछ समझना होगा ताकि आपको सिग्मा बॉन्ड अच्छे से समझ में आ जाए। देखिए ऑर्बिटल की कुछ शेप होती है, जो एस ऑर्बिटल होता है उसकी शेप होती है सर्कुलर, और जो पी ऑर्बिटल होते हैं उसके अंदर तीन होते हैं। पी के अंदर तीन टाइप होते हैं, P X, P Y, P Z. ये ओरिएंटेशन के हिसाब से है, वरना शेप तो कुछ इस तरह की होती है जिस तरह से इन्फिनिटी बना हुआ होता है। तो देखिए दो तरह की ओवरलैपिंग होती है, एक तो ओवरलैपिंग होती है इस तरह की, कि ये वाला आइटम और दूसरा वाला आइटम इस तरह से अटैच हो गए, तो यहाँ से ओवरलैप हो गए, यहाँ से ओवरलैप हो गया, और एक इस तरह की ओवरलैपिंग हो, होती है।
एक इस तरह की ओवरलैपिंग हो गई होती है कि यहाँ से ये बहुत ज़्यादा अच्छे से ओवरलैप हो गया। तो ये ये ओवरलैपिंग हो गई और एक हो गई ये ओवरलैपिंग, इसको बोलते हैं साइड वाइज साइड ओवरलैपिंग, इसको बोलते हैं लीनियर ओवरलैपिंग। तो लीनियर ओवरलैपिंग के दौरान जो बनते हैं वो बनते हैं सिग्मा बॉन्ड, जबकि साइड वाइज साइड ओवरलैपिंग के दौरान जो बनते हैं वो बनते हैं पाई बॉन्ड। तो पाई बॉन्ड जो होते हैं वो वीक होते हैं, सिग्मा बॉन्ड होते हैं बहुत ज्यादा स्ट्रॉन्ग होते हैं। तो सिग्मा बॉन्ड क्या है? A bond form by linear overlapping. Linear overlapping के थ्रू जो बॉन्ड बनते हैं वो कहलाते हैं सिग्मा बॉन्ड। ठीक है, सिग्मा बॉन्ड जो हो, जो होते हैं बहुत ही ज्यादा स्ट्रॉन्ग बॉन्ड होता है। देखिए सिग्मा बॉन्ड हमेशा अगर कोवेलेंट बॉन्ड है तो सिर्फ एक ही सिग्मा बॉन्ड होता है, वो बीच वाला होता है सिर्फ। अगर ट्रिपल बॉन्ड है तो ट्रिपल बॉन्ड में बीच वाला सिग्मा होगा और ये भी पाई बॉन्ड होगा ऊपर वाला और नीचे वाला भी पाई बॉन्ड होगा। तो ऊपर वाला पाई, नीचे वाला पाई, बीच वाला सिग्मा। और डबल बॉन्ड है तो एक तो सिग्मा होना ही है हंड्रेड परसेंट और एक पाई तो होना ही है। अगर सिंगल बॉन्ड है तो ये सिग्मा बॉन्ड ही होगा। ठीक है, तो सिग्मा बॉन्ड आपको पता चला गया। अब देख लेते हैं बॉन्ड एनर्जी। तो बॉन्ड एनर्जी क्या होती है? जो बॉन्ड्स होते हैं मॉलिक्यूल्स के बीच में जितने भी बॉन्ड होते हैं उन बॉन्ड को ब्रेक करने के लिए जितनी एनर्जी की रिक्वायरमेंट होती है that is called bond energy. तो बॉन्ड एनर्जी का कॉन्सेप्ट तो ये है। अब देखिए सपोज दैट मेरे पास सिंगल बॉन्ड है और एक केस है डबल बॉन्ड का और एक केस है ट्रिपल बॉन्ड का। तो जाहिर सी बात है इसके अंदर भी सिग्मा बॉन्ड है, इसके अंदर पाई बॉन्ड है, तो पाई बॉन्ड ऊपर भी है, यहाँ पाई बॉन्ड नीचे भी है और सिग्मा बॉन्ड भी है, ये सिग्मा बॉन्ड है। तो ये सिर्फ ये सिर्फ सिग्मा बॉन्ड है, इसमें सिग्मा बॉन्ड भी है, वन सिग्मा है और वन पाई है, इसमें वन सिग्मा है और टू पाई है। तो देखिए सिग्मा सिग्मा तो दोनों में तीनों में कॉमन है, लेकिन पाई इसमें वन है और इसमें टू है। तो इसका मतलब ये होगा सबसे ज्यादा बॉन्ड एनर्जी जो होगी वो इसकी होने वाली लास्ट वाले की ट्रिपल बॉन्ड की। क्यों? क्योंकि इसके अंदर एक तो सिग्मा बॉन्ड है और दो पाई बॉन्ड है। तो ये बॉन्ड्स ब्रेक करने के लिए बहुत ज्यादा एनर्जी की रिक्वायरमेंट होने वाली है। तो बॉन्ड एनर्जी का जो ऑर्डर है ये इंपॉर्टेंट है, इसलिए मैं इस पर फोकस कर रहा हूँ। बॉन्ड एनर्जी सबसे ज्यादा जो होती है वो होती है ट्रिपल बॉन्ड की, उससे कम होती है डबल बॉन्ड की और सबसे कम होती है सिंगल बॉन्ड की। तो यह है बॉन्ड एनर्जी का ऑर्डर। अगर आप यहाँ बात करोगे बॉन्ड लेंथ की, तो बॉन्ड लेंथ जो होती है वो इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होती है बॉन्ड एनर्जी के। बॉन्ड एनर्जी के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल कैसे? जिसकी बॉन्ड लेंथ सबसे कम होगी उसकी, जिसकी बॉन्ड लेंथ सबसे कम होगी तो बॉन्ड एनर्जी वो उसकी सबसे ज्यादा होगी। सॉरी मैंने आपको थोड़ा उल्टा बता दिया, बॉन्ड एनर्जी और बॉन्ड लेंथ की बात कर रहे हैं तो जिसकी सबसे कम बॉन्ड लेंथ होगी, नहीं मैंने बिल्कुल सही बताया था आपको, बिल्कुल सॉरी पहली बात पे जा रहा हूँ, जिसकी सबसे कम बॉन्ड लेंथ होगी बॉन्ड मतलब इनकी लेंथ सबसे कम होगी, उसकी बॉन्ड एनर्जी सबसे ज़्यादा होगी। देखिए सिग्मा बॉन्ड जो होता है ना, उसकी बॉन्ड लेंथ तो ज़्यादा होती है, लेकिन बॉन्ड एनर्जी कम होती है। बॉन्ड लेंथ लेंथ का मतलब क्या है, दो एटम के बीच में कितनी डिस्टेंस पर बॉन्ड बन रहे हैं, तो ये कहलाती है बॉन्ड लेंथ। अब देखिए ट्रिपल बॉन्ड की जो बॉन्ड लेंथ होगी वो सबसे कम होगी, क्योंकि वो तीन बॉन्डों के थ्रू जुड़ा हुआ है, और डबल बॉन्ड की उससे कम, और सबसे उस सबसे ज़्यादा जो बॉन्ड लेंथ होगी वो होगी सिग्मा बॉन्ड की, मतलब सिंगल बॉन्ड की। तो सबसे ज़्यादा जो होती है वो ट्रिपल बॉन्ड की, सबसे कम जो होती है बॉन्ड लेंथ वो होती है ट्रिपल बॉन्ड की, और सबसे ज़्यादा जो होती है वो होती है सिंगल सिग्मा बॉन्ड की, मतलब सिंगल बॉन्ड की। और सिंगल बॉन्ड की जो बॉन्ड एनर्जी है वो सबसे कम होती है, ट्रिपल बॉन्ड की सबसे ज़्यादा होती है। अब इसमें लास्ट टॉपिक, शायद लास्ट टॉपिक ही है ये, आता है कि हाइड्रोजन बॉन्ड कहते किसको है। हाइड्रोजन बॉन्ड के ऊपर आ जाता है कि हाइड्रोजन बॉन्ड कहते किसको है। देखिए हाइड्रोजन बॉन्ड को समझने के लिए बहुत ही सिंपल कॉन्सेप्ट है। पहली बात तो ये नाइट्रोजन, ऑक्सीजन और फ्लोरीन के एलिमेंट जो हाइड्रोजन के साथ अटैच होते हैं उनके बीच में बनता। तो फोन याद रखिएगा, फोन के बीच में बनता है। हाइड्रोजन के पास फोन आया, हाइड्रोजन के पास फोन आया, तो फोन मतलब फ्लोरीन, ऑक्सीजन और नाइट्रोजन के एलिमेंट जब हाइड्रोजन से अटैच होते हैं तो उनके बीच बनता है। देखिए इसमें क्या होता है, क्योंकि आपको पता है हाइड्रोजन और फ्लोरीन के बीच में एक कोवेलेंट बॉन्ड बनेगा, तो ये कोवेलेंट बॉन्ड तो डायरेक्शनल होते हैं हाइड्रोजन से फ्लोरीन तक। तो ये मॉलिक्यूल हो गया एक, ये मॉलिक्यूल हो गया हाइड्रोजन फ्लोराइड का। अब दूसरा मॉलिक्यूल भी होगा हाइड्रोजन फ्लोराइड का। तो जब हाइड्रोजन फ्लोराइड का पहला वाला मॉलिक्यूल दूसरे वाले मॉलिक्यूल पर किसी तरह का फोर्स लगाने लगता है, देखिए इसमें फ्लोरीन है ना, फ्लोरीन ये तो इलेक्ट्रोनिगेटिव है और हाइड्रोजन है इलेक्ट्रोपॉजिटिव, तो इनके इनके बीच में भी एक फोर्स लगने लगता है जो कि पूरी तरह से अगले मॉलिक्यूल पर भी फोर्स लगता है, उसी तरह से अगला मॉलिक्यूल उससे अगले मॉलिक्यूल पर फोर्स लगाने लगता है। तो इस फोर्स को बोलते हैं हाइड्रोजन बॉन्ड। ये फोर्स ही है जो हाइड्रोजन बॉन्ड है। वाटर के अंदर हाइड्रोजन बॉन्ड पाया जाता है, ये क्वेश्चन कई बार पूछा गया। तो हाइड्रोजन बॉन्ड दो तरह के हो सकते हैं, एक तो हो सकते हैं इंटरमोलिक्यूलर हाइड्रोजन बॉन्ड और एक होते हैं इंट्रामोलिक्यूलर हाइड्रोजन बॉन्ड। इंटरमोलिक्यूलर और इंट्रामोलिक्यूलर से क्या क्या मतलब निष्कर्ष निकल रहा है? देखिए इंट्रा का मतलब होता है, इंट्रा मतलब होता है बहुत बड़े लेवल पर, एक मॉलिक्यूल ये है, दूसरा मॉलिक्यूल ये है, तो ये मॉलिक्यूल है और ये भी मॉलिक्यूल है। जब मॉलिक्यूल मॉलिक्यूल पे लगाने लगते हैं फोर्स तो इसको बोलते हैं इंट्रामोलिक्यूलर। और इंटरमोलिक्यूलर किसको बोलते हैं? जब मॉलिक्यूल के अंदर लग रहा हो हाइड्रोजन बॉन्ड, तो ये होता है इंटरमोलिक्यूलर। देख लेते हैं, intermolecular hydrogen bond arises when hydrogen bonding occurs between two or more molecules. तो इंटरमोलिक्यूलर में क्या है, जब हाइड्रोजन बॉन्डिंग हो रही है किसके मध्य, किसके बीच में, एक या दो, एक से ज्यादा मॉलिक्यूल्स के बीच में। In this case melting point and boiling point of the compound increases due to molecular association. जो मॉलिक्यूल एसोसिएट हो जाते हैं तो देखिए एक तरह से बॉन्ड बना लेते हैं, हाइड्रोजन बॉन्ड बन चुका है तो एक फालतू बॉन्ड बन गया एटम्स के मध्य, या फिर यूँ कहें मॉलिक्यूल्स के बीच में। तो अल्टीमेटली बॉन्ड बनने से यही तो होगा कि जो बॉइलिंग पॉइंट होगा, बॉइलिंग पॉइंट कहते किसको है, जब, जब ये मॉलिक्यूल फ्रीली मूव करना स्टार्ट कर देते हैं तो इसको बोलते हैं बॉइलिंग पॉइंट। अब जाहिर सी बात है जब बॉन्ड बन चुके हैं तो ये फ्रीली मूव करना तो रुक गए ना मॉलिक्यूल्स का, तो ये होता है हाइड्रोजन बॉन्डिंग, मतलब रोक देना। तो जिसकी वजह से क्या होता है, जिसकी वजह से वैल्यू बढ़ जाती है बॉइलिंग पॉइंट और मेल्टिंग पॉइंट की। अगर वहीं बात करें, बात करें मतलब यहाँ पर कुछ और देख लेते हैं। When hydrogen bonding occurs within a molecule then it is called the intramolecular hydrogen bonding. Sorry, मैं एक बात बताना चाहूंगा, अभी मैंने कुछ देर पहले इसको उल्टा बोल दिया था जब मैं आपको बता रहा था, आप बिल्कुल सही समझाया मैंने आपको उस वक्त, शायद मैंने उल्टा बोल दिया, मुझे ऐसा लग रहा है। जो इंट्रामोलिक्यूलर हाइड्रोजन बॉन्डिंग होती है, इंट्रा का मतलब होता है किसी मॉलिक्यूल के अंदर, मॉलिक्यूल के अंदर आप देखना चाह रहे हैं तो ये है इंट्रा, इंट्रामोलिक्यूलर, इंट्रा। और जब आप मॉलिक्यूल, मॉलिक्यूल और मॉलिक्यूल के बीच में देखना चाह रहे हैं तो ये है इंटर। तो इंटर और इंट्रा में फर्क ये है, इंटरमोलिक्यूलर मतलब मॉलिक्यूल्स मॉलिक्यूल्स के बीच में देखना चाह रहे हैं, और इंट्रा का मतलब क्या है, आप उस मॉलिक्यूल के अंदर देखना चाह रहे हैं किस तरह से लग रहा है हाइड्रोजन बॉन्ड, किस तरह से बन रहे हैं। एक बार और समझ लीजिए, अगर आपके पास ये मॉलिक्यूल्स है, जैसे कि हाइड्रोजन फ्लोराइड का मॉलिक्यूल है, ये हाइड्रोजन फ्लोराइड का मॉलिक्यूल है और ये हाइड्रोजन फ्लोराइड का मॉलिक्यूल है, तो इन मॉलिक्यूल मॉलिक्यूल के बीच में जो फोर्स लग रहा है, जो बॉन्ड बन रहा है हाइड्रोजन बॉन्ड, तो इसको बोलते हैं इंटरमोलिक्यूलर, इंटरमोलिक्यूलर हाइड्रोजन बॉन्ड। लेकिन जब किसी खुद के एक मॉलिक्यूल के, इस एक मॉलिक्यूल के अंदर जो हाइड्रोजन बॉन्ड बनेगा उसको बोलेंगे intra, intra hydrogen bonding, intramolecular hydrogen bonding. इस कंडीशन की वजह से जो होता है, due to crystallization, melting point and boiling point of the compound decreases in this case. तो क्रिस्टलाइजेशन की वजह से मेल्टिंग पॉइंट और बॉइलिंग पॉइंट कंपाउंड के डिक्रीज हो जाते हैं इसकी वजह से। किसकी वजह से? इंट्रामोलिक्यूलर की वजह से। इंट्रा का मतलब एक ही मॉलिक्यूल के अंदर और इंटर मतलब दो मॉलिक्यूल के बीच में। आई थिंक आपको समझ आ गया होगा, ठीक है। अब आगे देख लेते हैं कुछ है तो इसके अंदर।
तो इसमें अब और कुछ नहीं है, पूरा टॉपिक कंप्लीट हो चुका है। तो ये हमने चैप्टर नंबर फोर कंप्लीट कर लिया है। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर कर दें, आप ही के लिए वीडियो बनाई गई है। और जो भी डाउट आपका एराइज हुआ हो इस वीडियो में, वो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके अपने डाउट दूर कर लें। Thank you so much.